क्या स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने ओपीडी से मरीज बचेंगे? क्या कश्मीर से मरीज स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने आएगा? क्या कन्याकुमारी से मरीज स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने अपना डायलिसिस कराने आएगा, अपना ऑपरेशन कराने आएगा? व्यक्ति तड़प रहा है स्ट्रेचर पर, उसके परिवार वाले तड़प रहे हैं, उसे हार्ट पेशेंट है, ईसीजी करें, क्या करें क्या न करें, वो मर रहा है, डॉक्टर सेल्फी लगा रहे हैं अपनी, ये मुस्कराते हुए, ये चलते हुए, इसके साथ फोटो, इस फोटो के साथ फोटो। एक के बदले कितनी लाशें आई घरों में, एक के बदले कितनी प्रेग्नेंट महिलाओं के जिनके 10 साल में पहली बार बच्चा हुआ था और शायद वो उनका आखिरी बच्चा था किसी तरह से, लेकिन डिलीवरी के समय उस बच्चे की मौत हो गई। वो मां जीवन भर, जीवन भर, जीवन भर पछताती रहेगी। आप हॉस्पिटल के आगे बोर्ड लगाकर गुस्सा कर सकते हैं, आप मरीज को मार के गुस्सा नहीं कर सकते।
लेकिन एपी सर, वकील भी तो अपनी मांगों को लेकर हड़ताल कर देते हैं, फिर तो उनके मुवक्किल भी तारीख पे मिलती रहती, वो भी तो इसी तरह।
वो जीवन और मौत नहीं है, वो तो एक डॉक्टर मर गई, लेकिन जो मरीज हॉस्पिटल में पहुंच रहे हैं, जो पहुंच रहे थे, जो जा रहे थे, जो एम्बुलेंस में मर रहे थे, जो हॉस्पिटल में मर रहे थे, इसलिए कि हड़ताल है, काम नहीं करेंगे, ये क्या था? ये मानवता थी?
ये गुस्सा था। लेकिन दहेज के लिए भी तो हजारों लड़कियों को जला दिया गया, मार दिया गया, काट दिया गया, दशकों तक, दशकों तक महिलाओं को हाशिए पर रखा गया।
करेक्ट। आपने आपके आपके तो कुछ ना कुछ तो ऐसे गंभीर कारण रहे, इतनी डिले एफआईआर होना, घटना कहीं हुई लाई कहीं गई, एफआईआर बाद में हो, पोस्टमार्टम पहले हो जाए, पोस्टमार्टम में लिखा जाता है इसे एफआईआर में हो रहा है। बेहतर हाथरस मामला आपने कोट किया, हाथरस मामले में भी मैंने लड़ा और जीता।
जी। नमस्कार, नवभारत टाइम्स में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं विनीत त्रिपाठी। देश भर में kolkata case को लेकर तरह-तरह की बातें और आए दिन नए-नए खुलासे यहां पर होते चले आ रहे हैं। हमारे साम-, साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के senior advocate doctor AP Singh यहां पर मौजूद हैं, जो कई मामले आपने सुने होंगे और अक्सर सुर्खियों में रहते हैं ap singh. इनका एक परिचय इस तरह भी दिया जाता है कि ये जो है निर्भया मामले में आप आरोपियों के वकील बने, उसके बाद जो हाथरस गैंगरेप हुआ उसमें भी ये आप वकील बने जो कि आरोपियों के। उसके बाद सीमा हैदर का मामला हुआ, डॉक्टर ap singh उनकी तरफ से आ, वकील रहे। तमाम वो बहुचर्चित मामले देश में जिनने सुर्खियां बटोरी, जो कम से कम महीनों तक सारे टेलीविजन और अखबारों की हेडलाइंस बने। आज मैं आपसे kolkata case के मामले में आप बात करने आया हूं कि मुझे पहले खबर मिली कि डॉक्टर ap singh इस मामले को भी डिफेंड करेंगे, आरोपियों की तरफ से वकील बनेंगे, लेकिन बाद में आया कि फिर ap singh इस मामले पे वकील नहीं नियुक्त किए गए।
नहीं, वो बराबर संपर्क आज भी कर रहे हैं। एक्चुअली बंगाल पुलिस के कुछ लोग हैं और उसके परिवार के कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि मैं करूं।
अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, अभी एडवोकेट वाली कोई बात भी नहीं है, तो इन्वेस्टिगेशन हो जाए। मेरा मानना है कि किसी भी केस की जांच निष्पक्ष हो, निर्भीक हो, निडरता के साथ हो, बिना किसी पॉलिटिकल प्रेशर के हो, बिना किसी मीडिया ट्रायल के हो, बिना किसी मीडिया प्रेशर के हो, तो शायद वो केस अपनी नेचुरलिटी को पा पाता है। जांच हो, अच्छी से अच्छी जांच हो, और यही जो मैंने बातें बोली हैं वही सीबीआई भी कर रही है। मैंने बोला साइकोलॉजिकल टेस्ट कराइए, क्योंकि क्या पता उसकी मना स्थिति कि कोई एक इंसान या पुलिस कर्मचारी या वेस्ट बंगाल के एक आम नागरिक कैसे इतनी बीभत्सता कर सकता है। जो उस लेडी डॉक्टर के साथ हुआ, जिस तरह से उसके साथ घटना हुई, शरीर की जो मेडिकल हुआ। फिर दूसरी बात आती है बंगाल सरकार, फिर बंगाल पुलिस की बात आती है, West Bengal police, West Bengal police ने क्या किया? क्या कभी ऐसा सुना है कि एफआईआर बाद में हो, पोस्टमार्टम पहले हो जाए? पोस्टमार्टम में लिखा जाता है इसे एफआईआर में हो रहा है। क्या ऐसा संभव है कि रात में स्पेशली शमशान घाट को खुलवा के उसका अंतिम संस्कार किया जाए? जब मरने वाली सनातनी, सनातन धर्म, तो सूरज की सूरज डूबने के बाद और सूरज उगने तक अंतिम संस्कार नहीं होता, अंत्येष्टि नहीं होती है, बहुत गलत माना जाता है।
अंत्येष्टि क्रिया नहीं होती
फिर ऐसी क्या मजबूरी थी, ऐसा क्या अवसर था जो हुआ है? तो कुछ ना कुछ तो ऐसे गंभीर कारण रहे। इतनी डिले एफआईआर होना, घटना कहीं हुई लाई कहीं गई, रेप और मर्डर कहीं हुआ कहीं लाई गई, छह दिन तक उसके चीजों को हटा दिया गया, छह दिन तक पुलिस ने घटना स्थल को नहीं देखा, सीबीआई जांच छह दिन बाद मिली। वो तो मैं धन्यवाद करता हूं कोलकाता हाई कोर्ट को भी कि वो उन्होंने सीबीआई जांच, देखिए जांच बेहतर से बेहतर हो। हाथरस मामला आपने कोर्ट किया, हाथरस मामले में भी मैंने लड़ा और जीता।
जी,
Honourable trial court district court Aligarh से हमने बाइज्जत बरी कराए मुलजिम, उसमें भी यही मांग थी, सेम ऐसे ही था, उसमें भी राजनीति थी, उसमें मीडिया ट्रायल था, उसमें भी योगी जी के इस्तीफे की मांग की राज, उसमें एक और था मिश्रण जातिगत भी चल रहा था कि राजपूत समाज के हैं मुलजिम, दरिंदा, ये वो सब भी चल रहा था। तो जब सीबीआई जांच हुई, फास्ट ट्रैक कोर्ट में केस चला और उसके बाद तीनों मुलजिम उसमें बाइज्जत बरी हुए वहीं ट्रायल कोर्ट से। तो ये सच्चाई थी। तो इसीलिए मेरा मेरा कहना है, मानना है, चाहे केस मैं लड़ूं कोई और लड़े, मुलजिम को एडवोकेट मिलना चाहिए, ये कंपलसरी। अगर आप उसको यह अधिकार नहीं देंगे, अगर आप उसको इस अधिकार से वंचित रखेंगे तो न्याय नहीं है। Access to justice for all, न्याय सबको मिलना भी चाहिए और मिलते हुए दिखना भी चाहिए।
लेकिन एपी सर, इतना जब विभत्स कांड होता है तो लोगों में गुस्सा होता है, लोग मांग कर रहे हैं कि जब एक होनहार महिला डॉक्टर के साथ जिस तरह से पीएम रिपोर्ट जो आई है तो न्याय तो मिलना चाहिए, लेकिन लेकिन ऐसे लोगों का, ऐसे समाज के ये लोग जो एक डॉक्टर को जीने का उसका हक छीन लेते हैं, बेरहमी करते हैं, उनको आखिरकार क्यों तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख वाली प्रणाली चलती रहती है?
वो न्याय इस घटना को लेकर सीबीआई जांच सेटअप हो गई, honourable high court, honourable supreme court monitoring कर रहे हैं। हम तो धन्यवाद कहते हैं हमारे अपने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को, उन्होंने सो मोटो लेकर इस पर सुनवाई की।
सो
क्या इसके बाद भी सीबीआई जांच, सीबीआई से बड़ी हमारी जांच एजेंसी देश में अभी नहीं, क्या उसके बाद डॉक्टरों को द्वारा हड़ताल करना, और जो मरीज, वो तो एक डॉक्टर मर गई, लेकिन जो मरीज हॉस्पिटल में पहुंच रहे हैं, जो पहुंच रहे थे, जो जा रहे थे, जो एम्बुलेंस में मर रहे थे, जो हॉस्पिटल में मर रहे थे, इसलिए कि हड़ताल है, काम नहीं करेंगे, ये क्या था?
नहीं,
ये मानवता थी, ये मानवीय गुस्सा था।
ये गुस्सा था सर,
लेकिन गुस्सा का बदला गुस्सा होगा क्या? आंख के बदले आंख लेंगे क्या? कांटे के बदले कांटे देंगे क्या? ये भी तो नहीं है। आप तो महात्मा गांधी के देश में हैं, आप तो अहिंसा वाले देश में, आप काली पट्टी बांध के भी गुस्सा कर सकते हैं, आप हॉस्पिटल के आगे बोर्ड लगाकर गुस्सा कर सकते हैं, आप मरीज को मार के गुस्सा नहीं कर सकते किसी कीमत पर भी।
इसीलिए तो डॉक्टरों ने फिर ओपीडी स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने लगा दी थी कि हम स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने जो है।
स्वास्थ्य मंत्रालय क्या झारखंड, छत्तीसगढ़, काला डूंगरी, जम्मू कश्मीर, गुवाहाटी, चौपाटी, कश्मीर, कन्याकुमारी, अटक, कटक, सब जगह मरीज नहीं है क्या? स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने ओपीडी से मरीज बचेंगे क्या? कश्मीर से मरीज स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने आएगा क्या? कन्याकुमारी से मरीज स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने अपना डायलिसिस कराने आएगा, अपना ऑपरेशन कराने आएगा, अपना हार्ट पेशेंट आएगा वहां से, अपने हार्ट का ऑपरेशन कराने आएगा, अपनी एंजियोग्राफी कराने आएगा? क्या मरता हुआ व्यक्ति स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने आएगा? नहीं, उसे वहीं इलाज मिलना चाहिए। लद्दाख और लेह का व्यक्ति दिल्ली आ भी नहीं पाता है।
लेकिन एपी सर, वकील भी तो अपनी मांगों को लेकर हड़ताल कर देते हैं, फिर तो उनके मुवक्किल भी तारीख पे मिलती रहती, वो भी तो इसी तरह।
वो जीवन और मौत नहीं है, यह जीवन और मौत। चिकित्सक पहला भगवान है। हमारे देश की महामहिम राष्ट्रपति जी ने कहा था कि डॉक्टर पहला भगवान मानते हैं, उसके बाद टीचर, उसके बाद थर्ड नंबर पर आते हैं लॉयर।
लॉयर।
हमने सुप्रीम कोर्ट में जब निर्भया केस चल रहा था, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट रात में खुली, ऑनरेबल हाई कोर्ट रात में खुला, ऑनरेबल महामहिम राष्ट्रपति का राष्ट्रपति कार्यालय खुला, ऑनरेबल महामहिम गवर्नर हाउस खुला रात में। वो जीवन लेने और देने वाली बात थी। जब जीवन लेने देने की वाली बात थी, वकीलों ने हड़ताल नहीं की। हड़ताल नहीं करते हैं। जीवन बेल मैटर हम हर हड़ताल में सुनते हैं, जितनी भी बड़ी से बड़ी हड़ताल हो, बेल मैटर सुने जाते हैं, स्टे मैटर सुने जाते हैं। हड़ताल के दौरान हमारी बार काउंसिल ऑफ इंडिया, हमारी बार एसोसिएशन ऐसा मैकेनिज्म बनाती है कि जो बेल मैटर है वह एक एडवोकेट खड़ा होगा, वो सबके बदले की प्रोसीडिंग करेगा, सबके बदले की कार्रवाई करेगा और सबको बेल दिलाने का काम करेगा, न्याय दिलाने का काम करेगा, एक्सेस टू जस्टिस दिलाने का काम करेगा। ये कहना कि हड़ताल पट्टी बांध के हो सकती है, हड़ताल यहां बांध के हड़ताल हो सकती है, वैच लगा के हड़ताल हो सकती है, लेकिन आपके हाथों में जीवन देने का काम है। अगर आप राजनीति में आ जाते हैं, अगर आप मीडिया ट्रायल में आ जाते हैं, अब आप खबरों में आ जाते हैं, आप सोशल मीडिया में आ जाते हैं, हमने देखी वो दृश्य अभी अभी देखे, व्यक्ति तड़प रहा है स्ट्रेचर पर, उसके परिवार वाले तड़प रहे हैं, उसे हार्ट पेशेंट है, ईसीजी करें, क्या करें क्या न करें, वो मर रहा है, डॉक्टर सेल्फी लगा रहे हैं अपनी, ये मुस्कराते हुए, ये चलते हुए, इसके साथ फोटो, इस फोटो के साथ फोटो। वो दुखद है, वो हमारे देश में मानवता के खिलाफ है। और इसीलिए माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि आप हड़ताल खत्म कीजिए, आपकी हड़ताल न्यायोचित नहीं है। लोग मर, एक के बदले कितने मरे, एक के बदले कितनी लाशें आई घरों में, एक के बदले कितनी प्रेग्नेंट महिलाओं के जिनके 10 साल में पहली बार बच्चा हुआ था और शायद वो उनका आखिरी बच्चा था किसी तरह से, लेकिन डिलीवरी के समय उस बच्चे की मौत हो गई। वो मां जीवन भर, जीवन भर, जीवन भर पछताती रहेगी कि उसने 10 साल में, 15 साल में अपने बच्चे को गर्भवती हुई थी, लेकिन उसका बच्चा उसके सामने हड़ताल की वजह से तड़प तड़प के मरता रहा। उसके ऐसा नस्तर लगा है जीवन में कि वो निर्वंश के बिना वंशहीन उसका पति को, उसको मुखाग्नि देने वाला उसका इकलौता चिराग जो बड़ा होके उसके अंतिम संस्कार करता, वो इस हड़ताल की भेंट चढ़ गया। उनसे पूछिए जिसके पति की मौत हुई है, जो इस हड़ताल में विधवा हुई हैं, उन भाई बहनों से पूछिए जिनका भाई रक्षाबंधन पर हड़ताल की वजह से मर गया, इलाज नहीं हो पाया। ये गंभीर विषय है।
ऐसा कोई मामला आपके सामने?
बहुत हैं, बहुत मामले आए हैं, बहुत लोगों ने फोन किया, सर यहां स्ट्राइक है, वहां ले जा रहा। हमने कहा दूसरे किसी प्राइवेट हॉस्पिटल ले जाओ। करे वहां भी हड़ताल किए बैठे हैं। हमने कहा और कहीं देखो, वो देखते रहे, उनकी एम्बुलेंस भागती रही, भागती रही, भागती रही, और लास्ट में मेरे पास फोन आया, सर भैया नहीं रहे।
भैया नहीं रहे, वो बहन भाग रही थी अपने भाई को लेके। तो ये जीवन भावनाओं से केवल नहीं चलता है, उनके लिए आपको प्रैक्टिकल कर्म करना पड़ेंगे। आपको उससे दर्द है, हमें भी उससे दर्द है, हमें भी पीड़ा है, बीभत्सकारी है, घटना है। इसीलिए हमने कहा साइकोलॉजिकल टेस्ट कराइए। कोई इंसान ऐसा नहीं कर सकता है, मानव ऐसा नहीं कर सकता है, जानवर ही कर सकता है। और जानवर है तो उसको जानवर की दृष्टि से आपको देखना पड़ेगा, जानवर की दृष्टि को रखना पड़ेगा। इसके साथ ही हमें मानवाधिकारों की भी रक्षा करनी पड़ेगी। S S justice for all का भी उदाहरण हमें सेटअप करना पड़ेगा। हमने इस देश में आतंकवादियों को भी वकील दिए हैं, आतंकवादियों को हमने वकील दिए हैं।
सर जब ये लोग जब सर जब ये लोग मानव है नहीं तो फिर मानवाधिकार उस लड़की का मानवाधिकार कहां पे है?
बिल्कुल आपने सही कहा, उसका जीवन चला गया, उसके साथ बीभत्सा हुई, फिर उसका शरीर नोचा गया। एक सौ इक्यावन एम एल लिक्विड स्पर्म जिसे कह सकते हैं, वो मिला उसके शरीर से। सोचिए, एक नहीं, दो नहीं, कितने लोगों ने उसके साथ यौन शोषण किया होगा। इसीलिए सीबीआई जांच हो रही है।
लेकिन उसमें गैंगरेप का मामला कहीं नहीं आया अभी तक।
नहीं आ रहा, दुख इस बात का है, अभी तक नहीं आ रहा, इतने दिन हो चुके। क्या जांच हो रही है, क्या पड़ताल हो रही है? क्या एक सौ इक्यावन एम एल स्पर्म मिलना किसी वैज्ञानिक उसमें है? मुझे तो नहीं, अब मेरे पास तो ऐसा कोई केस आया नहीं।
स्पर्म वाला मामला सुप्रीम कोर्ट पे जब गया तो कहा जा रहा है कि वो स्पर्म नहीं है।
अब पहले तो यही बताया गया,
वो जो डॉक्टर थे उन्होंने गलत जो है बयानबाजी की, उनकी भी जो है कोलकाता पुलिस ने उनको भी रिमांड में ले लिया है, जिन्होंने ये बात कही।
अब उनके लिए भी हड़ताल होने लगी, फिर उनके लिए डॉक्टर हड़ताल करने लगे। पहले उनके लिए हड़ताल कर रहे थे, फिर अपने डॉक्टरों को छुड़ाने के लिए हड़ताल करने लगे। समस्या तो यहाँ यही है। फिर उन्होंने कैसे गंभीरतापूर्वक इसकी एक सौ इक्यावन एम एल कह दिया, चला ना कई दिन तक।
बहुत दिन तक।
हमें आपके माध्यम से ही पता चला। आप तो जागरूक मीडिया हाउस हैं, आप तो देश के सबसे बड़े मीडिया हाउस हैं, एनबीटी पूरी दुनिया में देखा जाता है, नवभारत टाइम्स पढ़ा जाता है, और आप गंभीरता तक जाते हैं, ग्राउंड जीरो पर रिपोर्टिंग करते हैं।
जी। जी।
इसके बाद तो इसका मतलब क्या है, ब्रेकिंग की दौड़ में भी पीछे रहिए, सत्यता की दौड़ में आगे रखिए, सच्चाई की दौड़ में आगे आइए, सच को देखिए, सत्य को बढ़ाइए, सत्य को अपनाइए, सत्य जीवन में चलना चाहिए। ऐसे ही हाथरस में भी हुआ था, पूरा चलता रहा। मुझे बुरा मत मानिएगा, क्या जितने मीडिया हाउसेस ने, जितने राजनेताओं ने, जितने राहुल गांधी, प्रियंका गांधी जी, बेटी हूं लड़ सकती हूं, लड़की हूं लड़ सकती हूं, और जितने विपक्ष के नेता थे, सब हाथरस गए थे ना?
बिल्कुल गए थे।
हाथरस एक टूरिस्ट प्लेस बन गया था ना, पूरा सब पहुंच रहे हैं, सारे मीडिया हाउस की ओबी वैन वहां लगी थी।
जी।
क्या वो ओबी वैन, जब मैंने हाथरस प्रकरण में तीन मुलजिमों को बाइज्जत बरी कराया, तो कोई मीडिया हाउस थे वहां?
नहीं। कोई खबर आपने चलाई, बताइए चलाने वाली, कोई दिखाएं क्लिपिंग कि चलाई हो आज की बिग ब्रेकिंग, हाथरस रेप प्रकरण जिसमें यह सब मामला हुआ था, उसमें तीन मुलजिमों को बाइज्जत बरी कर दिया गया। नहीं दिखाते। यही भेद है, यही कारण है हमारे देश में। महिला के लिए महिला आयोग है, महिला हेल्पलाइन है, महिला हेल्प डेस्क है, महिला थाना है, महिला फास्ट ट्रैक कोर्ट है, महिला के लिए सब कुछ है, ठीक है। अच्छा, I proud of, हमें गर्व है हमारा देश का संविधान। लेकिन हमारा देश का संविधान कहता है बेटा बेटी एक समान, कहता है हमारा संविधान। तो क्या पुरुष आयोग है, पुरुष हेल्पलाइन है, पुरुष हेल्प डेस्क है, पुरुष थाना है, पुरुष के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट है? पुरुष के लिए कहीं कुछ नहीं है। अगर पुरुष पीड़ित होता है, जब पुरुष पर झूठे केस लगाए जाते हैं, जब पुरुष को टार्चर किया जाता है, तब वो कहां जाएगा? क्या फोरम है उसके लिए? क्या मैकेनिज्म है? केवल आत्महत्या, केवल आत्महत्या, केवल आत्महत्या उसके लिए मैकेनिज्म है। जब ससुर पर झूठा आरोप बहू लगाती है तो वो सीधे पंखे में जाके लटक जाता है। जब जेठ पर झूठा आरोप उसकी बहू, उसके छोटे भाई की बीबी लगाती है, वो सीधे पंखे पे लटक जाता है। वो कहीं रिपोर्ट नहीं कर सकता, वो कहीं नहीं जा सकता, कहीं नहीं बोल सकता, कहीं शिकायत नहीं कर सकता, कहीं केस नहीं डाल सकता, कहीं उसका कोई मीडिया हाउस इंटरव्यू उसका नहीं चलाएंगे। ये चीज है।
लेकिन दहेज के लिए भी तो हजारों लड़कियों को जला दिया गया, मार दिया गया, काट दिया गया, दशकों तक, दशकों तक महिलाओं को हाशिए पर रखा गया।
करेक्ट। आप, आपके, आपके पास
आज वो अपने घर की दहलीज निकल के कुछ बड़ा करने जा रही, कल्पना चावला बनने जा रही है, हमारे यहाँ राफेल उड़ा रही हैं। तो कैसे हुआ ये समाज जब उनको आगे लाया?
इस समाज ने तो बढ़ाया। कल्पना चावला का कोई पिता है ना, भाई है ना, रफाल उड़ाने वाली हमारी सैनिक जो बेटियां, उनका कोई पिता भाई है ना।
जी
एयर सर्विसेज में सबसे अधिक महिलाएं हैं ना दुनिया की, दुनिया की सबसे अधिक बेटियां हमारी एयर सर्विसेज में है, नर्सिंग में है, चिकित्सा में है, मीडिया हाउस में भी है।
बिल्कुल है, हम्म जी
आपके यहाँ पूरा मीडिया हाउस है, सब जगह, सब जगह है। उनको पढ़ाने, उनको बढ़ाने, आगे बढ़ाने वाला कहीं तो उसका पिता है, भाई है, पति है, चाचा है, ताऊ है, दादा है, मौसा है, नाना है, ठीक है। लेकिन उसके अगेंस्ट ये आंकड़े तो आपके बहनों बेटियों की तो मौत के आंकड़े हैं। क्या आपके पास पुरुष के मरने के आंकड़े हैं? नहीं हैं। वो आंकड़े गिने ही नहीं जाते। इस देश में डेढ़ सौ से पौने दो सौ पुरुष प्रतिदिन सुसाइड करते हैं। वो सुसाइड करने वाले थल सेना, जल सेना, वायु सेना, CISF, BSF, rapid action force, प्रदेशों की पुलिस, सब जगह के लोग हैं। एसपीजी के लोग आत्महत्या करते हैं। सोचिए आप, एसपीजी के लोग जो प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति और केंद्रीय मंत्रियों की सुरक्षा में रहते हैं, उन्हें भी हमने सुसाइड करते हुए के केस देखे हैं। वो आके घर पे सुसाइड कर लेता है, किस लिए? अपनी पत्नी से। आज लिव इन का चल पड़ा कानून पाश्चात्य सभ्यता में। लिव इन, पहले लिव इन की दूसरी भाषा क्या बोली जाती थी, जिसे बहुत बड़ी गाली कहा जाता था। अगर कोई कह देता था किसी महिला के लिए रखैल, याद कीजिए, मैं कहना नहीं चाहता, लेकिन आपकी इस डिबेट, इसमें आपका इंटरव्यू इसी पर आधारित है।
बिल्कुल।
शब्द क्या बोला था? रखैल।
क्या कोई इससे बड़ी कोई गाली महिला के लिए होती थी पिछले समय में? आज से 10-15 साल पीछे जाइए, 20 साल पहले जाइए, ये सबसे बड़ी गाली होती थी। लेकिन आज इसका इंग्लिश रूपांतरण क्या हुआ, मॉडर्नाइजेशन क्या हुआ, पाश्चात्य सभ्यता में क्या बोला जा रहा है आज उसे? लिव इन। मैं लिव इन में हूं 5 साल से, मैं लिव इन में हूं 10 साल से। साहब बिन फेरे या बिन निकाह हम तेरे, और जब तक तुम मेरे तब तक हम तेरे, जब तुम नहीं मेरे तो हम भी नहीं तेरे। बिन फेरे हम तेरे, बिन निकाह हम तेरे, बिन गुरुद्वारा जाए हम तेरे, और जब तक तुम मेरे तब तक हम मेरे। ये है, ये क्यों? ये पाश्चात्य सभ्यता की तरफ हम बढ़ते जा रहे हैं। ज्यों ज्यों हमने पाश्चात्य सभ्यता को आगे बढ़ाया, त्यों त्यों हमारी बहन बेटियों का जीवन दुश्वार हो गया। शुरू में आनंद आता है, एक घंटे के लिए होटल में जाते हुए आप देखें दिल्ली महानगरों के होटल की बुकिंग एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटे की बुकिंग क्यों होती है? बोलते कपल आता है दो घंटे के लिए, कपल आता है एक घंटे के लिए। होटल की बुकिंग तो रात भर के लिए होती थी, अगले दिन के लिए भी होती थी, रुकने ठहरने के लिए होती थी, ना कि एक घंटे के लिए होती थी, ना कि दो घंटे के लिए। आप देखते होंगे प्रचार, 699 स्टार बना हुआ है, 399 होटल स्टार पर। क्या है स्टार? 1 our, 2 our, बस। क्या है 1 आवर, क्या है 2 आवर? एक हमारे बहुत अच्छे मित्र हैं, दिल्ली पुलिस के डीसीपी हैं, एक मर्डर केस की इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे। जब उन्होंने एक होटल में मर्डर हो गया, उस मर्डर की इन्वेस्टिगेशन के दौरान उन्हें पूरे दिन के उस होटल की डिटेल ली, कौन कौन आया, क्या क्या आया, सीसीटीवी फुटेज ली, सबके रिकॉर्ड लिए। जब सबको बुलाना शुरू किया तो उन रिश्तों में पता क्या निकला? चाचा और भतीजी, मामा और भांजी, मकान मालिक और किराएदारनी, टीचर और छात्रा, मरीज और डॉक्टर, ये उन रिश्तों में एक घंटे और डेढ़ घंटे और दो घंटे रुकने के लिए वहां आए थे। ये था सिस्टम।
तो इसका मुजरिम कौन है, किसको गुनाहगार समझते?
इसका मुजरिम पाश्चात्य सभ्यता हमारी बढ़ती चली आ रही है। पहले ऐसा नहीं था, पहले इस तरह का ऐसा नहीं था चलन। शादी होती थी, विवाह होता था, विदा करते थे, सम्मान के साथ वो अपने पति के साथ चली जाती थी, पति की हो जाती थी जीवन भर के लिए। आज नहीं है ये, आज आधुनिकता बढ़ रही। आज Valentine day, love day, kiss day, hug day, propose day, yellow day, rose day, black day, ये चल रहा है। आज भैया दूज, रक्षाबंधन खत्म होता चला जा रहा है, बहनों के प्रति संस्कार खत्म होते जा रहे हैं, बेटियों के प्रति, बहन बेटी के प्रति संस्कार खत्म होते जा रहे हैं। आधुनिकता, मॉडर्नाइजेशन, फैशनिज्म, ये बढ़ता चला जा रहा है। क्या मैं मानता हूं कि हर बहन बेटी के साथ, हर बहन बेटी के साथ हर समय ना सीसीटीवी कैमरा रह सकता है, ना मीडिया वाले रह सकते हैं, ना पुलिस रह सकती है, ना सिर्फ सिक्योरिटी रह सकती है, ना उसके माता पिता, भाई, चाचा, ताऊ रह सकते हैं। लेकिन जहां भी कहीं बहन बेटी कोई होगी, चाहे वो एयर सर्विसेज में हो, चाहे रात में जा रही हो, चाहे टैक्सी से जा रही हो, चाहे हॉस्पिटल में हो, चाहे कोर्ट में हो, चाहे कहीं हो, जहां भी कोई भी बहन बेटी है वहां कोई ना कोई तो पुरुष होता है, कोई ना कोई तो पुरुष किसी रूप में होता है। तो वही पुरुष जो किसी रूप में है वो उस बेटी को बहन क्यों नहीं मान लेता, अपनी बेटी क्यों नहीं मान लेता, चाची क्यों नहीं मान लेता, ताई क्यों नहीं मान लेता, अपनी भतीजी और भांजी क्यों नहीं मान लेता, और सुरक्षा के लिए, उसके संरक्षण के लिए, उसके बचाव के लिए अपने को क्यों नहीं समर्पित कर देता?
यही तो मानसिकता है लोगों की।
ये मानसिकता बदलने के लिए मैं जा रहा हूं, बदलने के लिए मैं आपके पास इसका जवाब देने जा रहा हूं। आपको बचपन से स्कूल से के मैकेनिज्म तैयार, अब वो जमाने चले गए कि कोई बच्चा बिल्कुल नहीं पढ़ रहा है, कहीं ना कहीं छोटा बड़ा कैसा भी स्कूल है वो पढ़ रहा है, तो हर स्कूल में आपको एक मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा। जो युवक युवती पढ़ रहे हैं वहां पांचवी छठी सातवीं आठवीं के बाद इसमें एक एक्स्ट्रा क्लास लगाई जानी चाहिए, इस पर बात करनी चाहिए। और हर स्कूल में हर 15 अगस्त, 26 जनवरी, 2 अक्टूबर, 30 जनवरी के दिन ये अनाउंस होना चाहिए। जैसे हम भारत सरकार पद्मश्री, भारत रत्न और ये देते हैं बड़े स्तर पर, आज आपको हर न्यूज चैनल्स को भी, स्कूल वालों को भी, डीएम और एसपी को भी अपने क्षेत्र के जो महिलाओं के प्रति सम्मान जिन्होंने किया, जिन्होंने महिलाओं की रक्षा के लिए अपने जीवन को हुक दिया, जिन्होंने महिलाओं के सम्मान के लिए लड़ाई लड़ी, अपने शरीर पे चोटें खाई, ऐसे लोगों को हम सम्मान की दृष्टि से देखकर एक प्रतिस्पर्धा चलाएं कि इस जिले ने, उत्तर पश्चिमी दिल्ली ने, वेस्ट दिल्ली ने, नई दिल्ली ने इतने लोगों को सम्मानित किया, इन लोगों ने इन इन दिनों पर, इन इन घटनाओं पर, इस रोड पर, इस चौराहे पर, इस स्कूल में, इस अस्पताल में, इस मेट्रो में, इस मेट्रो स्टेशन, इस रेलवे स्टेशन, इस एयरपोर्ट पर इस महिला की रक्षा की थी, उसके साथ डिटेल देके बोला जाए। ये प्रतिस्पर्धा चलानी पड़ेगी। हमारे युवाओं में कोई कमी नहीं है, लेकिन उनकी मानसिकता को बदलने के लिए ये हमें चलाना पड़ेगा। उल्टा चल क्या रहा है, सोशल मीडिया सोशल भेड़िया बन चुकी है। सोशल मीडिया बड़ी जिम्मेदारी के साथ, आप बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं और आपका चैनल भी पूरी दुनिया का सरताज है। सोशल मीडिया सोशल भेड़िया बन चुकी है। आज उस पर आप खोलिए यूट्यूब पे, क्या आएगा? मामा और भांजी का प्यार आता है कंटेंट्स, ड्राइवर और मालकिन का प्यार, प्लम्बर और मालकिन का प्यार, धोबी वाले और मालकिन का प्यार, सब्जी वाले और मालकिन का प्यार, ट्यूटर जो ट्यूशन पढ़ाने आता है उसका छात्रा से संबंध। ये कंटेंट्स हमारे सोशल मीडिया पर पड़े। हमने माननीय सर्वोच्च न्यायालय में इसके लिए याचिका लगाई। उस याचिका में यूनियन ऑफ इंडिया ने कहा, साहब ये हमारे यहां से कंट्रोल नहीं होते हैं, अक्रॉस द वर्ल्ड, बाहर की सीमाओं से आते हैं, बॉर्डर से आते हैं और हमारे यहां चल रहे हैं। अब बताइए आप, क्या जवाब था? ये सच्चाई है। आज मोबाइल आधारित दुनिया है, जितना न्यूड फिल्में देखी जाती, यह भी बंगाल का जो नरभक्षी जिसे कहें, दरिंदा कहिए या सौरभ जो जो नाम है उसका कहा जा रहा है, हाँ हाँ रॉय, संजीव रॉय, संजय राय, संजय राय, संजय राय ने भी उसके मोबाइल को भी चेक किया गया तो उसमें सारा न्यूड फिल्मों को देखने का, पोर्न फिल्मों का हैबिचुअल माना गया।
जी रॉय, संजय रॉय। हाँ।
क्यों
पोर्न विजुअल का हैबिचुअल नहीं, वो ऐसी पोर्न जो लड़की के साथ में ब्रूटली ब्रूटल्स किया जाता है, उसको उसको दर्द दे के।
ब्रूटली की जाती है? सोचिए आप, इस तरह की वो कहां से उसे मिल रहा था? इस सोशल मीडिया से मिल रहा था, ये मोबाइल फोन से मिल रहा था। इसका मिसयूज हो रहा है, इसका दुरुपयोग हो रहा है। आज बच्चों की शिक्षा के लिए इसे कंपलसरी बना दिया गया, लेकिन क्या इससे हम इसको उपयोग नहीं कर सकते हैं क्या? इसमें कितना ढूंढा जाता है? सीता, सावित्री, गार्गी, अपाला, अनुसुईया, रजिया सुल्ताना को कितना ढूंढा गया, पद्मावत को कितना ढूंढा गया, हाडा रानी को कितना ढूंढा जाता है? देख लीजिए आप निकाल के, नहीं ढूंढा जाता है। ढूंढी जाती उन पर सनी लियोनी, ढूंढी जाती उन पर पॉर्न स्टार, पॉर्न स्टार के साथ रंगीली रातें, ये ढूंढी जाती हैं। ये समस्या है। हम अपनी मानसिकता, ऐसा नहीं है कोई बच्चा जन्मजात मानसिकता खराब हो, ऐसा नहीं है संजय रॉय जन्म लेते ही नरभक्षी बन गया, ऐसा नहीं निर्भया के दोषी राम सिंह और जो पवन गुप्ता और अक्षय ठाकुर और मुकेश जन्मजाति नहीं नरभक्षी थे, जन्मजाति दरिंदे नहीं थे, लेकिन इस समाज, इस प्रक्रिया ने, इस शराब ने, शराब पीकर आदमी को बहन बेटी में अंतर नहीं दिखता, तो क्यों नहीं इस पर बैन लगाया जाता? बिहार में बैन लगा, गुजरात में बैन लगा, दिल्ली में क्यों नहीं बैन है?
अच्छा, निर्भया
दिल्ली में तो शराब एक के साथ एक फ्री दी गई, क्या करें?
निर्भया वाले मामले में आपने जिन आरोपियों का जिक्र किया, आपकी तो इनसे बातचीत होती होगी। इस हादसे के बाद क्या उनको, आपने उनसे बातचीत में कभी वो इमोशनल हुए? कभी उन्होंने कहा कि हमसे
बहुत आठ साल का लंबा समय था, आठ साल की लंबी लड़ाई थी, अब वो डिसाइड हो गया है, हम उस पर बात करें उसका भी कोई औचित्य नहीं रह जाता है।
नहीं, मैं बस ये जानना चाहता हूं कि जिस जो इंसान ऐसा करता है, क्या बाद में जब उसको सजा मिलती है या फिर आप उनके एडवोकेट रहे, उन्होंने आपसे कहा कि हम हमसे बहुत बड़ी गलती हुई हो?
नहीं, गलती वाले तो जो मुलजिम था राम सिंह और जुवेनाइल, ये दो थे पुलिस के, तो अभी आपके भी मुताबिक ये तो सब अगैरा वगैरह थे अदर्स।
हम्म हाँ,
अगर इस केस में कैटेगरिकल कन्विक्शन होता तो आप भी समझते हैं कैटेगरिकल कन्विक्शन में जुवेनाइल और उसका रोल माना गया था, ये तो नहीं थे, लेकिन मीडिया ट्रायल की वजह से, पॉलिटिकल प्रेशर की वजह से इनको भी वही पनिशमेंट दिया गया, कैपिटल पनिशमेंट दिया गया।
माना गया।
लेकिन उस कैपिटल पनिशमेंट, उस डेटरेंट पनिशमेंट के बाद क्या देश में बदलाव आया? नहीं आया। उसके बाद भी, उसके बाद लखनऊ, उसके बाद गोरखपुर, उसके बाद हरियाणा, उसके बाद तिरसठ टुकड़े, चौंसठ टुकड़े कर दिए गए यहां दिल्ली में, सौ टुकड़े मुंबई में कर दिए गए एक महिला के।
हम्म।
सत्रह चाकुओं से हमला समयपुर बादली में हुआ, कैमरे में आया, मारता रहा।
हुआ।
मर तो वो एक में ही गई थी, सत्रह किस लिए? मर तो वो एक टुकड़े में ही गई थी, चौसठ टुकड़े क्यों किए गए? जो चल रहा है केस, सौ टुकड़ों में क्या मरता है कि एक ही टुकड़े में?
जी।
एक में एक ही मर जाता है, सौ टुकड़े। ये नरभक्षीपन, ये बीभत्सता, इसके पीछे एक मानवीय मानवता या मानवीय सोच या उसके अंदर की मानसिकता है। इसके लिए हमें एक और काम करना पड़ेगा। जो लोग इसके एडिक्ट हो चुके हैं, न्यूड, पोर्न, इनके लिए काउंसलिंग खोलनी पड़ेगी अब आपको। अस्पताल, जब आपने मोबाइल दे दिए, जब आपने एप्पल का फैक्ट्री नोएडा में बना ली, ये तरक्की है। हर हाथ में दो दो मोबाइल दे दिए, विकास है, ठीक। हर व्यक्ति मोबाइल रिचार्ज कराता है महीने, ये उसके पास धन की अधिकता है, ठीक बात है ना, जरूरत है। तो आपको अब इसके दुरुपयोग और दुष्परिणाम के लिए भी तैयार होना पड़ेगा। जैसे सिगरेट आपने बेची तो उसके लिए लंग्स के लिए अस्पताल भी बनाए, शराब आपने बेची, फिर शराब निरोधक और शराब एडिक्शन को छुड़ाने के लिए अब आपने बनाए, ठीक। आपने गाड़ी में स्पीड 250, 300, 200 की स्पीड भरी तो आपने उसी हाईवे पे फर्स्ट एड और हॉस्पिटल भी बनाया कि हमने अगर 250 की और 150 की स्पीड में कार चलेगी तो टकराओगे भी, मरोगे भी, तो आगे एम्बुलेंस भी आपके लिए खड़ी है आगरा एक्सप्रेस पे, पे कदम कदम पे, तो हम आपको लेने के लिए खड़े।
खड़ी हो।
तो इसका जब मिसयूज हुआ तो अब इसके मिसयूज को संभालने के लिए आपको हर हॉस्पिटल में काउंसलिंग भी करनी पड़ेगी। जो सेक्स के एडिक्ट है, पोर्न साइट के एडिक्ट है, पोर्नोग्राफी देखने के एडिक्ट हैं, उन्हें बदलने के लिए आपको ऐसा साहित्य देना पड़ेगा, ऐसा लिटरेचर देना पड़ेगा, ऐसी काउंसलिंग देनी पड़ेगी, ऐसी आपको विषय देना पड़ेगा उनके लिए।
लेकिन एपी सर कैसे पता चलेगा कौन एडिक्टेड है कौन नहीं? वो तो केस के बाद जब साइकोलॉजिकल टेस्ट होता है, जब सीबीआई करती है, तब पता चलता है कि भाई ये एडिक्टेड है।
बहुत अच्छा सवाल किया। जैसे आपने टीका चलाए पोलियो से बचने के लिए, जैसे आपने डिप्थीरिया चलाया बीसीजी टीबी से बचने के लिए, पोलियो पोलियो से बचने के लिए, आम चलाए आपने, कोरोना वैक्सीन चलाई तीन तीन, सबके लिए चलाई। जब वो लग गई तीनों इसी देश में लगी, एक टाइम लिमिट में लगी, सबके लिए लगी, सबका हुआ, आधार कार्ड सबके बने, फिंगरप्रिंट सब कुछ हुआ ना। जब आधार कार्ड बन सकते हैं, जब इस देश में 80 लाख 80 करोड़ लोगों को भोजन मुफ्त में मिल सकता है, जब इस देश में पोलियो मुक्त देश बन सकता है, बनाना देश पोलियो मुक्त हुआ, डिप्थीरिया मुक्त हुआ, टीबी पहले महामारी थी, अब रुकावट लगी, तो निश्चित तौर पर देश बहुत बड़ी चीज है, आपदा में भी अवसर तलाश लेता है।
बिल्कुल बना। महामारी।
आप एक बार शुरू करके देखिए, आप एक बार मुहिम चला के देखिए, आप हर हॉस्पिटल में एक सबसे पहले एक कमरा तो बना के देखिए मोबाइल के। आज बच्चे इस मोबाइल की वजह से कितनी माओ को मैंने देखा है खाना रखती हैं बच्चों के आगे, जब तक मोबाइल नहीं खोला जाता खाना नहीं खाते हैं, दूध नहीं पीते हैं, सोते नहीं हैं, माएँ उन्हें खिलौने के रूप में दे रही हैं। तो आपकी आईसाइट बच्चों की कमजोर हो रही है, आईसाइट लग रही है, धीरे धीरे बढ़ती हुई उनकी पशु पशुवता भी बढ़ती। जब आप इस पर पुरुष को बकरी के साथ अवेलेबल है ना, जानवरों के साथ, एनिमल्स के साथ, घोड़ा घोड़ी का इंसानों के साथ दिख रहा है ना, पड़ा है इस पे कंटेंट्स। जब आप ऐसे कंटेंट्स हटा नहीं सकते, क्यों नहीं हटा सकते? अगर योगी जी को कोई इस फोन से धमकी दे दे, आपके इस फोन से, ठीक है, ठीक है, कितना भी छुपा ले, क्या योगी जी और प्रधानमंत्री को दी गई धमकी छुपी रह जाएगी?
कभी नहीं।
माननीय मुख्यमंत्री जी को किसी धमकी दी हुई रुक नहीं पकड़ में आएगी? आएगी ना पकड़?
बिल्कुल आएगी,
क्या वो बंदा मिलेगा ना? मोबाइल फोन मिलेगा ना? पकड़ के आएगा ना? तो फिर पोर्न साइट चलाने वाले, पोर्न साइट अपलोड करने वाले, पोर्न साइट डालने वाले, इनको आप पकड़ सकते हैं। आप मर्ज को बढ़ा रहे हैं, आप समाज को दिशाविहीन कर रहे हैं, ये शासन की जिम्मेदारी है। क्या इस पर पाकिस्तान भारत के लिए गलत कंटेंट्स लिखता तुरंत बैन होते ना यूट्यूब?
बिल्कुल हो जाता है
आपने 10 10 20 20 40 40 यूट्यूब बैन होते देखे हैं ना?
जी।
साइबर क्राइम चल रहा, चैनल्स बंद किए ना?
सरकार ने बहुत सारे चैनल बैन किए।
तो फिर जब वो ये हो सकता है तो फिर फिर राम सिंह कैसे ब्लू फिल्म देखता रह गया? फिर अभी जो चौसठ हत्याएं की वो कैसे फिल्म देखता रह गया? वो कैसे देखता रह सकता? उसे दिखाइए ना आप सीता, दिखाइए ना रामायण, दिखाइए ना महाभारत। जब आप कोरोना काल में रामायण और महाभारत चला सकते हैं तो अन्य दिनों में भी कंपलसरी कर सकते हैं कि सीता, सावित्री, गार्गी, अपाला, अनुसुईया, रजिया सुल्ताना, पद्मावती, हाड़ा रानी के इतिहास को दिखाइए ना, उनकी सर्च करवाइए ना, वो कंपलसरी करिए ना, स्कूल में कैंप लगाइए ना। जब आप स्कूल में फैंसी ड्रेस प्रतियोगिता कर सकते हैं, करते हैं ना फैंसी ड्रेस प्रतियोगिता, तो फिर आप चरित्र निर्माण की भी प्रतियोगिता कर सकते हैं। फिर आप दिखा सकते हैं कि धन गया तो कुछ नहीं गया, स्वास्थ्य गया तो कुछ गया, और यदि चरित्र चला गया बच्चों तो समझो तुम्हारा सब कुछ चला जाएगा। फिर आपको दिखाना होगा। जब आपकी बीमारी आपने बढ़ाई, अब बीमारी क्यों बढ़ाई? पहले इसका रिचार्ज फ्री में आया, जियो आया फ्री में आया, मैं किसी व्यक्ति के लिए नहीं कह रहा हूं, फ्री आया, फिर इसका दो सौ रुपया आया, फिर 400 500 आया, फिर इसके पहले महीने होते थे इकतीस दिन के, फिर महीने कितने हुए 30 दिन का, फिर उनतीस दिन का, अब 28 दिन और अट्ठाईस और छप्पन में बट के रह गया।
हम्म। हम्म। तीस दिन के, अब अब छप्पन दिन का, अट्ठाईस और छप्पन,
ये कीमत एक हजार हो गई, चार्ज इतने का हो गया, आपने आधी बनाया, एडिक्ट कराया। मैं दावे के साथ कहता हूं, पहले दिन शराब, बहुत बड़े बड़े शराबियों से हमने बात की, कोई शराबी पहले दिन जाके ठेके पे नहीं खड़ा हुआ कि ला आज बोतल दे मुझे और पहला दिन है मैं पीऊंगा। कोई सिगरेट पीने वाला पहले दिन पान की दुकान पे नहीं गया, दे मुझे सिगरेट मैं आज से सिगरेट पीऊंगा, मुझे दे गुटखा मैं आज से गुटखा शुरू कर। कोई नहीं गया इस देश में, नहीं जाता है व्यक्ति, गलत को गलत मानता है। लेकिन इस देश में शुरुआत करने का तरीका लेना मेरे दोस्त, अरे कुछ नहीं पी के देख, अरे आधा ढक्कन डालिए इसमें, पानी है, अरे कुछ नहीं है, बियर है, अरे पी के तो देख, तुझे मेरी कसम, तुझे मेरी कसम, अरे डाल तो एक घूंट तो डाल, एक घूंट तो डाल, यार तू मुझे दोस्त नहीं मानता, मैं जा रहा हूं तेरे यहां से, मैं नहीं बैठूंगा, मैं तेरे पास से जा रहा हूं। वो ले लेता है, पी लेता है। एक कश तो लगा के देख सिगरेट के, एक मार, बस एक सुट्टा मार, अरे गुटखा थोड़ा सा डाल, थोड़ा सा डाल, अरे भाई है तू, दो दाना, दो दाना तो डाल।
दो दाना।
वो दो दाना कैंसर का रूप ग्रहण कर लेता है, यहां लटकता हुआ दो दाना उसके जीवन को ले लेता है। ये कौन है लोग? ये हमारे इसी देश के लोग तो हैं, इसी समाज के तो लोग हैं। मैंने कई ऐसे लोगों से पूछा कि साहब आप बहुत पूरी बोतल आपने पी ली, सबसे पहले आपने कब पी थी? अरे कहीं ये तो मुझसे किसी ने पूछे नहीं, मैंने पी नहीं थी सर, मुझे बहुत जबरदस्ती पिलाई गई थी। तो ये एक, जब हमने उसको बेचा, जब हमने उस पर टैक्स वसूला, जब हमने उस पर राजनीति की, जब हमने उसके करोड़ों रुपए दे के ठेके दिल्ली में दिए गए, जब हमने एक के साथ एक फ्री का प्रचलन चलाया, एक के साथ एक फ्री दूध नहीं बेचा गया, पेंसिल नहीं बेची गई, सिरप नहीं बेचा गया, दवा नहीं बेची गई, एक के साथ एक सेब नहीं बेचा गया, कीवी नहीं बेची गई, एक के साथ एक शराब की बोतल, एक पेटी के साथ एक पेटी फ्री बोतल, एक ट्रक के साथ एक ट्रक शराब का ट्रक बेचा गया। तो समझ जाइए आप, इस देश के राजनेता और देश के जो लोग बात कर रहे हैं आज कोलकाता रेप केस पर या हाथरस रेप केस पर या निर्भया केस पर जो बातें कर रहे थे, वो सच्चाई नहीं है, वो राजनीति है। अगर वो चाहें बदलना, लेकिन आग जहां से शुरू होती है सबसे पहले वहीं जलाती है। फिल्म इंडस्ट्री ने ये गंदगी परोसी, शराब लिख के, लिखना तो बाद में सेंसर बोर्ड ने मजबूरी कर दिया, लेकिन शुरू में तो शराबों के पब और क्लब चलते थे।
बाद में सेंसर बोर्ड ने किया।
लेकिन साहब अगर उन्होंने शराबें चलाई हैं अपनी फिल्मों में, तो उनके बच्चे भी शराबी, गंजेड़ी, भंगेड़ी, नशेड़ी, तमेड़ी हुए हैं। उनके परिवारों पर भी एनडीपीएस के केस लगे हैं। उनके बड़े बड़े शाहरुख खान साहब को भी कोर्ट में बेल के लिए गिड़गिड़ाते वकीलों के सामने देखा गया है। उनकी शाहरुख खान की गौरी खान को भी माता वैष्णो देवी के यहां नंगे पर जाते अपने बेटे की बेल के लिए रोते देखा गया है। शराब वहां भी शुरू हुई।
नशा वहां भी शुरू हुआ, उनके घर से शुरू हुआ, नहीं बचा पाए, नहीं सुशांत सिंह राजपूत की मौत को लोग रोक पाए। मौत हुई एक उभरते शिकारी। कई हीरो हीरोइंस शराब के नशे में कमरे में कई दिन तक बंद पड़े रहे, खोले गए तो मृत पाए गए। ये सब हुआ है। तो ये हमारा समाज जहां से आग शुरू होती है, आग सबसे पहले वहीं जलाएगी। अब आप पाकिस्तान में आतंकवाद की बात करते हैं, वो आतंकवाद को पालता है, पोसता है, बड़ा करता है, वहां शुरू करता है, फिर वहीं शुरू हो जाता है। कौन रोक पाए? जहां आग लगेगी सबसे पहले तो वहीं जलाएगी, और बर्फ जहां रखा होगा सबसे पहले वहां फ्रीजर ठंडा करेगा।
एपी सर, आपने इस जो हम लोगों ने कोलकाता मामले पे बहस चालू किया, आप उसकी बिल्कुल जड़ तक गए कि कैसे मानसिकता और विकार से ये सब उत्पन्न हो रहा है, कैसे रोके जा सकते हैं? क्या सजा की जो मांग की जा रही कि जैसे गल्फ कंट्रीज में जो सजा है ऐसी सजा दी जाए, सोशल मीडिया में लोग मांग कर रहे हैं कि इंडिया गेट के पास लाइए और सूली में टांग दीजिए, लोग मांग कर रहे हैं कि इसका जननांग काट दिया जाए, इस तरह के लोग फेसबुक में पोस्ट लिख रहे हैं।
देख, ठीक। ठीक है।
और आ, मेरी कई जो मेरे साथ महिला सहकर्मी वो भी इस हादसे से अंदर से वो भी हमसे बात करती हैं, यार विनीत आज मैं मेट्रो से आ रही थी तो मुझे फला आदमी ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल वही है।
ओहो,
मतलब उनको अंदर से एक डर, खौफ, असुरक्षा, हर अब उनको उनको लोगों में अब जो जो मेट्रो में भी खड़े अपना मोबाइल देख रहे हैं, लेकिन उनको उसमें भी वो शैतान नजर आ रहा है।
असुरक्षा, असुरक्षा का भाव हर जगह दिखने लगा। अब बिल्कुल बिल्कुल सही है, क्योंकि अब पहले क्या सोचते लोग, अपनी बेटी से पूछते, बेटी अस्पताल पहुंच गई? हाँ पहुंच गई पापा। बस समझता था अब आठ घंटे बेटी मेरी सुरक्षित है। बेटी स्कूल पहुंच गई, अब सुरक्षित है। बेटी कोर्ट पहुंच गई, अब सुरक्षित है। लेकिन क्या स्कूल सुरक्षित है? क्या बस सुरक्षित है? क्या उत्तराखंड की बस सुरक्षित थी?
बदलापुर में स्कूल में बताइए किस तरह से
क्या वो स्कूल सुरक्षित था? क्या अस्पताल सुरक्षित था? क्या निर्भया के समय वो बस सुरक्षित थी? नहीं थी सुरक्षित। इसका मतलब हमें सुरक्षा का भाव अपने सब में बदलना पड़ेगा, अपने लोगों में उसको डालना पड़ेगा, तब वो चीज आएगी। नहीं तो डर भय का वातावरण जो हमारी बहन बेटियां आज ऊंचाई पर पहुंची हैं, आज जो ऊंचाई पर पहुंची, आपके मीडिया हाउस में पहुंची, आज चिकित्सा के क्षेत्र में पहुंची, वकालत के क्षेत्र में पहुंची, एयर सर्विसेज में रात में फ्लाइट साढ़े तीन बजे आ रही है, साढ़े तीन बजे वो टैक्सी लेकर उन्हें घर जाना पड़ता है क्योंकि चेन्नई की फ्लाइट आई है, टाइम है उसका, और साढ़े तीन पहुंच के वो साढ़े चार बजे अपने घर पहुंचेंगी, गेट पर बेल बजाएंगी, वहां उसके साथ घटना होगी, कौन जिम्मेदार?
आई है।
क्या फ्लाइट रोक दी जाए या एयर सर्विसेज में लड़कियों को हटा दिया जाए? हम बहुत मुश्किल से महिलाएं आगे बढ़ी हैं, इसके लिए हमें मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा कि महिलाओं में सुरक्षा का भाव पैदा हो। बात इंडिया गेट पर टांग देने से नहीं पूरी होगी। टांग दीजिए आप, निर्भया में टांगे गए, क्या अपराध रुके?
महाराष्ट्र में फांसी दी गई, क्या अपराध रुके? नहीं रुके। कानून सख्त बना। निर्भया केस 2000 बाद पॉक्सो बना। क्या पॉक्सो मिसयूज होने लगता है? हमारे देश की यही समस्या है। आप कानून जितना कठोर बनाते हैं, पॉक्सो बना, बेट नाबालिग यौन बच्चियों के लिए बना, बच्चों के लिए बना।
जी, बच्चों के लिए।
और आप भी समझते हैं, वरिष्ठ पत्रकार होने के नाते आप ग्राउंड जीरो पर भी देखते हैं, क्या आज देश में पॉक्सो का मिसयूज नहीं हुआ? मिसयूज भी हुआ, सेटलमेंट हुए। रेप केस में पनिशमेंट कितने में होता है? ट्वेंटी परसेंट। एट्टी परसेंट केसों में क्या मिला? सेटलमेंट। साठ परसेंट केसों में सेटलमेंट मिला। दस लाख, बीस लाख, पांच लाख, आठ लाख, दो लाख, मकान, दुकान, गाड़ी, ये मिला सेटलमेंट। कहां न्याय मिला? न्याय तो नहीं मिला।
जो आंकड़ा आप बता रहे हैं केवल 20% मामले में सजा हुई कन्विक्शन।
कन्विक्शन अस्सी परसेंट में साठ परसेंट सेटलमेंट, मतलब होस्टाइल। बीस लाख मिल गए, जज पूछ रहा हाँ जी, नहीं नहीं ये नहीं था, ना ना इसने कुछ नहीं किया, हाँ मैं होश हवास में बयान दे रही हूं, जे बेल दे दूं, दे दीजिए, बरी कर दूं, बरी कर दीजिए। क्या है? क्या बीस लाख उस महिला के जीवन का? इसका मतलब कहीं ना कहीं वो झूठ केस था, कहीं ना कहीं उसे झूठ फंसा रहे थे, तो पैसों से सेटलमेंट हो गया। दहेज के केसों में न्याय के लिए सजा तो न्याय के लिए है, कोर्ट न्याय के लिए है, सेटलमेंट होते हैं, मेडिएशन होते हैं, क्या वो न्याय है? नहीं है न्याय। दस लाख पांच लाख लेकर डाइवोर्स लेना क्या वो न्याय है? न्याय तो नहीं है, न्याय तो नहीं कह सकते। न्याय का तो सौदा हो गया, न्याय तो बिक गया, न्याय तो फांसी पे लटक गया, न्याय तो गिरवी रख दिया गया, क्योंकि न्याय देने के लिए उसने गिरवी रख के पैसे लिए, न्याय देने के लिए उसने अपना मकान मोर्टगेज कर दिया, तो पैसे दे दिए, न्याय कहां मिला? न्याय लेने के लिए तो आपको पर्याप्त पनिशमेंट देना होगा, अट्ठानवे परसेंट पनिशमेंट का रेशियो ले जाना होगा। जब अट्ठानवे परसेंट पनिशमेंट बढ़ेगा, दो परसेंट आप रख लीजिए, ये भी नहीं हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे यहाँ चार्जशीट पर भी राजनीति का प्रेशर पड़ जाता है, एफआईआर भी राजनीतिक दलों के प्रेशर से होती है, धनबल आज भी हावी है सिस्टम पर, जनबल आज भी हावी है, बाहुबल आज भी हावी है, तो ये सब चीजें हैं देश में। कोई ये नहीं गारंटी के साथ कह सकता इस चार्जशीट हंड्रेड परसेंट इंपार्शल है। देखो ना आप कलकत्ता में एफआईआर के बाद पोस्टमार्टम होता है दुनिया में, वहां पोस्टमार्टम पहले हुआ, एफआईआर बाद। पहले क्या कह दिया गया, सुसाइड है, आत्महत्या कर ली।
हाँ, पहले सुसाइड बता।
हेलो, उसके मम्मी बोल रही है, पापा बोल रहे हैं, जी हाँ आपकी बेटी ने सुसाइड कर लिया। क्या था ये? क्या था ये? न्याय नहीं था। ये डॉक्टर अपनी भूमिका नहीं निभा पाए, हॉस्पिटल के मुखिया लोग भूमिका नहीं निभा पाए, वो हॉस्पिटल के लोग अपने उस डॉक्टर को अपने परिवार का अंग नहीं मान पाए। नहीं है। आज भी वर्क प्लेस पर कितना यौन शोषण होता है। ये जो डॉक्टर हड़ताल कर रहे थे, इनमें कितने डॉक्टरों के केस हमारे पास हैं जिन्होंने अपनी नर्सेस के साथ यौन शोषण के कारनामे अस्पताल में किए हैं। क्या कहूं मैं, अच्छा नहीं लगता। कितने टीचर्स के केस हमारे पास हैं जिन्होंने पॉक्सो में अपनी बच्चियों के साथ यौन शोषण के कृत कार्य किए हैं। क्या कहेंगे आप इसे? हम बच्चों की मानसिकता बदलने की बात कर रहे हैं, हम टीचर्स की मानसिकता नहीं बदल पाए साहब। जो टीचर्स की जो गुरु है, गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वर, गुरु ब्रह्मा है, विष्णु है, महेश है, हम उसकी मानसिकता नहीं बदल पाए। आपने भी देखे सुने होंगे, आपने कवर भी किए होंगे। दिल्ली में ऐसे बहुत केस हैं, और दिल्ली में ऐसे सच्चे केस भी हैं और दिल्ली में ऐसे झूठे केस भी हैं, जिसमें बच्ची कहती है हमें पास करना, इसमें पास करना नहीं, फेल कर दिया, ले लगा इस पर पॉक्सो, तेरी तो ऐसी तैसी, तूने फेल कैसे कर दिया, केस रजिस्टर्ड है। रिकॉर्डिंग देता है टीचर कि देखो ये बोल रही है बच्ची, अगर पास नहीं किया ना सर आपने, फिर समझ लेना परसों आप जेल में होगे। बेटी कैसी बात कर रही है तू, जेल नहीं पॉक्सो लगवाऊंगी, पॉक्सो। और जाती है एफआईआर कराने, मुलजिम बुलाया जाता है, वो सुनाता है अपनी रिकॉर्डिंग। आईओ पूछता है बेटी ये तुम्हारी आवाज है? सर आवाज मेरी है, मैंने गुस्से में बोला था, लेकिन इसने किया मेरे साथ गलत काम। लो जी, क्या कहेंगे इसे? तो आमूल चूल परिवर्तन जब तक नहीं होगा, ओवरहॉल जिसे कहते हैं, आमूल चूल परिवर्तन, ओवरहॉलिंग पूरी, तब तक इस देश में बदलाव नहीं आ सकता।
बंगाल केस में जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता पुलिस से बड़े कठिन सवाल पूछे हैं, बंगाल सरकार से कठिन सवाल पूछे हैं और उनकी पैरवी कर रहे हैं कपिल सिब्बल सुप्रीम कोर्ट पे।
जी जी जी
एक वीडियो बड़ा वायरल हुआ जिसमें वो मुस्कुरा रहे थे, तुषार मेहता किसी कमेंट पर कपिल सिब्बल मुस्कुरा रहे थे।
हाँ, तुषार मेहता जी ने फिर उसे बहुत सीरियस लिया।
तो उसने कहा कि एक लड़की का जो है रेप हुआ है, एक लड़की का रेप हुआ है, हत्या करी गई
मौत हुई है, रेप नहीं, रेप हुई, मौत हुई, बीभत्सता हुई, ब्रूटल हॉरिबल है केस।
और आप हंस रहे हैं। तो क्या आप बताइए, एक तो एडवोकेट यानी वकील का एक धर्म होता है कि वो चाहे उसके सामने कोई भी आए, उसको उसकी बात जज के सामने रखनी है।
वो तो रखनी है, हो सकता है वो समझ ना पाए हों, या उनके चेहरे में भी शायद हर समय मुस्कुराहट रहती है, शायद इसलिए ऐसा लग गया होगा फीलिंग। शायद मैं समझता हूँ कपिल सिब्बल जी आ, जिस स्तर पर हैं, दुखी तो मन से होंगे, पक्ष रखना वेस्ट बंगाल का कुछ ना कुछ मजबूरियां रही होती हैं, कोई यूं ही बेवफा नहीं होता है। राज्यसभा भी जाना होता है वकालत के साथ साथ, बड़ा वकील होने के साथ, पूर्व कानून मंत्री बनने के साथ साथ, बड़ा नेता बनने के साथ ये भी काम करना होता है, इसलिए सरकारों की बात भी करनी पड़ती है, सरकार का पक्ष भी रखना पड़ता है, मोटी फीस भी लेनी पड़ती है, सरकार अच्छी फीस दे पाती है, अब ये पीड़ित तो नहीं दे पाती, ये मुलजिम तो नहीं दे पाता उतना, तो सरकार अच्छे पैसे दे पाती है। शायद ये भी नहीं, कुछ ना कुछ मजबूरियां रही होती हैं, कोई यूं ही बेवफा नहीं होता, अगर वो बेवफा हुए हैं तो कुछ ना कुछ मजबूरियां रही होंगी उनकी।
तो आपको लगता है कि इतने सीनियर एडवोकेट को और वकील को, जिनका इतना नाम है, एक लंबा तजर्बा है, राजनेता है, लोग कह रहे हैं कि कपिल सिब्बल को ये मामला नहीं लेना चाहिए, बंगाल सरकार को डिफेंड नहीं करना चाहिए।
देखिए, लेने वाली बात देने वाली बात लोगों के कहने से नहीं है। जो लोग कैंडल मार्च कर रहे हैं उनसे वकालत नहीं होती है। वो अपनी दुकान पे तो सबको सामान दे देंगे, वो अपनी दुकान पे तो चोर को भी सामान दे देंगे, वो पता उन्हें चोर है, ठीक है, उसके लिए कर देंगे, उन्हें पता है मकान किराए पे भी दे देंगे चोर डकैत को, ठीक है, सब कुछ कर देंगे। ज्वेलर्स चोरी के स्नैचिंग की चैनें भी खरीद लेगा और कैंडल मार्च करने पहुंच जाएगा। अरे तू अपने पक्ष में कितना सही है, तेरी अपने जीवन में शुचिता क्या है, तू अपने जीवन में कितना पवित्र है, तू अपने जीवन में कितना धर्मनिष्ठ है, तू अपने जीवन में कितना कानून को मानता है। विषय ये है। वकीलों पर कहना ये केस ना लेना, वो केस नहीं लेना, तो कौन लेगा? क्या लाला जी केस लड़ेंगे आके? क्या शू गुप्ता शू मार्केट या शू हाउस के लड़ेंगे आके केस? क्या Sharma ji readymade government house case लड़ेंगे? क्या जिया लाल और मफत लाल केस लड़ेंगे? क्या जेके श्री सीमेंट के मालिक केस लड़ेंगे आके? क्या एप्पल फोन के मालिक केस लड़ेंगे आके? वो तो वकील ही लड़ेंगे ना, हम ही लोग लड़ेंगे, तो वो तो बिना लड़े काम चलेगा नहीं। अगर हम लोग कोर्ट में पेश नहीं होते हैं तो क्या उस दिन कोर्ट चल जाती है? नहीं, वो चलती है। जज कहता है आप अपने वकील को बुलाइए, वकील साहब को लाइए, बिना वकील के मत आना। तो फिर वकील तो रहेगा, वकील तो मिलना चाहिए। वकील तो इस देश में आतंकवादियों को भी दिया गया, वकालत तो आतंकवादियों के लिए भी चिट्ठी लिखी गई, आतंकवादियों को बचाने के लिए इसी सुप्रीम कोर्ट में हस्ताक्षर युक्त वकीलों की चिट्ठियां भी गई हैं। ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ, हमें मुख्य उद्देश्य रखना है अपराध कैसे नियंत्रण, अपराध पर कैसे रोक लगे, आपराधिक प्रवृत्ति कैसे रोकी जाए, इस पर हमें हमें मानसिकता बदलना है। जेल में आप सुनते हैं कारागार बोला जाता है, लेकिन वो भावनात्मक रूप में सुधार गृह है। वहां गाना बजता है लाउड स्पीकर पर, मैली चादर ओढ़ के प्रभु जी पास तिहारे आया। मैली चादर, मेरी चादर मैली हो गई है, मेरी चादर को धो दे हे भगवान, हे मालिक, हे ईश्वर, हे अल्लाह, हे खुदा, हे गॉड, हे गुरु साहब, मेरी मैली चादर को धो दे। तो उस मैली चादर को धोने और मैली चादर को गंदी होने से बचाने और मैली चादर पर दाग ना लगे तो हमें अपना ऐसा मैकेनिज्म तैयार करना है, हमें ऐसी व्यवस्था बनानी है। वो स्कूल लेवल से बनानी है, वो फ़ोन के माध्यम से भी बनानी है, वो परिवार के माध्यम से भी बनानी है, वो हमें ऐसे साहित्य के द्वारा भी बनानी है। जैसे हम परिवार में बच्चों को, हमने अपने परिवार के बच्चों को देखा है, बैठेंगे पालथी मारकर, खाना आ जाएगा नीचे बैठ के पालथी लगा के बैठे, जल चढ़ाएंगे, ओम अन्न पते नूनस्य देह नमी बस सुषमणा प्राप्रदाता ऊर्जनो दुपदे। तो एक दिन वैसे तो मुझे टाइम नहीं मिलता, एक दिन मैं देख रहा था, हमने कहा बच्चों तुम्हें किसने सिखाया? कि माँ ने सिखाया, मुझे याद कराया, याद कराया। तो जब इतना संस्कार सिखा दिया, माता पिता के पैर छूना, पैर छू के स्कूल जाना और आना सिखा दिया, बहन से दीदी बोलना सिखा दिया, आए हुए अतिथि का प्रणाम करना सिखा दिया, तो हम और बच्चों ने छोटी उम्र में इस मोबाइल को फंक्शन आप जानते हैं, बड़े से ज्यादा बच्चे जानते हैं।
बच्चे जानते हैं,
आप भी टीवी के चैनल लगाने के लिए बच्चे को बोलते हैं ये चैनल लगा दे, आप भी कहते हैं इस पर एसएमएस भेज दो, मैं कहता हूं इस पर ये भेज दो, ये भेज दो, ये भेज दो, ये देख लो, खोल लो।
ये लगा दीजिए। हम्म।
इसको बच्चे अच्छा चला सकते हैं, टीवी को, रिमोट को बच्चे अच्छा चला सकते हैं, तो हमारे देश के बच्चे महिलाओं की सुरक्षा क्यों नहीं कर सकते? फिर हमारे देश के बच्चे बेटियों की, बहनों की सुरक्षा किस लिए नहीं कर सकते? उन्हें सिखाया नहीं गया। माँ ने यह सिखाया कैसे यूट्यूब खोल लो, कैसे अपने कार्टून लगा लो। हटते ही बाबूजी गए, तुरंत कार्टून चेंज, मैं फिर आ गया, फिर तुरंत कार्टून चेंज, फिर समाचार लग गए। आप समझिए ना, ये हमारी बहुत बड़ी पावर है, यूथ, हमारा देश का यूथ है, सबसे बड़ी ताकत है हमारी, बस उसे बदलने की जरूरत है। वही बात जो मैंने कही, रखैल और लिव इन नॉर्मल आ गया, love day, kiss day, Valentine day normal आ गया। वैलेंटाइन डे, गर्भ निरोधक गोलियों की बिक्री कितनी होती है, आप मेडिकल स्टोर से आंकड़ा निकाल के देखना। फिर रेप नहीं उस देश में बढ़ेंगे तो क्या रक्षाबंधन बढ़ेंगे साहब? रक्षाबंधन वाले दिन युवक युवतियां चुप के बैठ जाते हैं और वैलेंटाइन डे वाले दिन सज धज के बहाने बना के घूमने निकल जाते हैं। इसी कंझावला में लड़की को कितने किलोमीटर रोड सड़क के नीचे खींचा गया था, आप लोगों ने रिपोर्टिंग की। गाड़ी के नीचे घिसटती चली गई, हड्डियां टूटती चली गई, मांस निचुड़ता चला गया और वो रात में न्यू ईयर मनाने आई थी, न्यू ईयर मना रही थी। किस लिए? शादी तो होगी ना। आपको इस देश में लड़के तो कंवारे जरूर मिल जाएंगे, लड़कियां कंवारी नहीं मिलती हैं, बहुत रेयर। अब, अब बढ़ा, पहले ऐसा था कहीं, लड़के तो कंवारे रह सकते थे लेकिन लड़कियों की शादी तो होती ही होती थी, ये नियम था। लेकिन आज इस लिव इन ने, इस होटल व्यवसाय ने, और व्यवसाय भी क्या, जब उनके यहां ग्राहक पहुंच रहा है तो पहुंच रहा है,
लेकिन एपी सर, वो लड़की न्यू ईयर क्यों नहीं मना सकती?
मना सकती है, मना सकती है।
क्यों नहीं रात में जा सकती? रात में क्यों नहीं निकल सकती?
किसके साथ मनाएगी विषय है,
अपने दोस्त के साथ, जिसको, जिसके साथ उसको मन होगा, जिसके साथ उसको सुरक्षित महसूस करेगी।
जिसके साथ उसका मन होगा, जिसके साथ वो सुरक्षित महसूस कर रही है, जिसके साथ वो संरक्षित महसूस कर रही है, जिसके साथ उसे पिल्स ना खाना पड़े गर्भ निरोधक, जिसके साथ वो घर आराम से छोड़ी जा सके, जिसके साथ उसका दोस्त उसके घर पर गेट पर बेल बजा के छोड़ सके, उसके साथ तो नहीं जो गाड़ी के नीचे भागती रहे, गाड़ी के नीचे घिसटती रहे।
बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं आप तौल नहीं पाए ना। ये जो चौसठ हत्या हुई थी, लड़की का क्या नाम था लड़के का, ये जो पीछे हाँ हाँ, बॉम्बे से आई थी और उधर की लड़की थी, बहुत बड़ा मामला हुआ था।
पीसेस जो, हाँ। हाँ।
वो भी आई थी, चाकू भी लाया गया, फ्रिज भी लाया गया, डीप फ्रीजर भी लाया गया। तो वो क्यों नहीं महसूस कर पाई कि हमारे साथ क्या होने वाला है? क्यों नहीं सौ टुकड़े करने वाली महिला महसूस कर पाई? क्यों मनाए? लेकिन मनाने के साथ अगर सौ टुकड़े लिखे हैं, चौसठ टुकड़े लगे हैं, सत्तर चाकुओं के बार लगे हैं, दस किलोमीटर तक गाड़ी के नीचे घिसटना लिखा है, उसकी बॉडी घिसटती चली गई, घिसटती, हड्डियां टूट गई, हड्डियां टूटती चली गई, मिली रास्ते में। सोचिए फिर कहां था उसका विश्वास, कहां था मेरा वाला ऐसा नहीं कर सकता, मेरा प्यारा ऐसा नहीं कर सकता। फिर क्यों पिल्स वैलेंटाइन डे वाले दिन सबसे अधिक बिकती हैं? फिर क्यों महीने दो महीने बाद सबसे अधिक अबॉर्शन होते हैं? क्यों? कहाँ थी विश्वास, कहाँ गया वो भरोसा, कहाँ गई वो सोच, कहाँ गई उनकी दिमाग की क्षमता, कहाँ गया वो उनका संकल्प, कहाँ उनका गया प्यार? पोथी पढ़ पढ़ जग भया पंडित भया न कोय। पोथी पढ़ पढ़, जिसे आप कहें बड़ी से बड़ाई कर ले पढ़ लें, पोथी पढ़ पढ़ जग भया पंडित भया न कोय, और ढाई आखर प्यार का पढ़े सो पंडित होए। तो वो प्यार तो नहीं था शायद, चौसठ टुकड़े में प्यार तो मुझे नहीं दिखा, वासना दिखी मुझे, सेक्स दिखा मुझे, अंधापन दिखा मुझे, सेक्स की प्रतिभागती दुनिया दिखी। मनाए त्योहार कौन कहता है, काश अगर वो अपने घर में मना रही होती न्यू ईयर, काश वो अपने परिवार वालों के साथ मना रही होती न्यू ईयर, काश वो अपने संयमित परिवार में आके, कहीं ना कहीं एकांतता क्यों चाहिए? न्यू ईयर तो अपने परिवार में मनाया जा सकता है, न्यू ईयर तो अपने घर वालों के सामने भी मनाया जा सकता है। अगर वो मनाती तो शायद आज वो जिंदा होकर आपके इस लाइव शूट और नवभारत टाइम्स को देखकर शेयर भी कर रही होती अपने में कि ये बहुत अच्छी बात है, मैं जिंदा हूं आज। देखेंगे आपके करोड़ों दर्शक देखेंगे आपके इस इंटरव्यू को और बेटियां निश्चय, निश्चय करेंगी, डिसाइड करेंगी कि हमें अपने माता-पिता के कहने पर, हमें अपने माता-पिता, अरे जिन्होंने नौ महीने पेट में पाला है वो मारो के तो रुक जाओ ना। नौ महीने इतना वजन बांध के कोई महिला चल सकती है, लेकिन मां चलती है। क्या उस डिलीवरी के समय को दर्द को कोई और सह सकता है? वो केवल मां सह सकती है। क्या सीने पर लैट्रीन बाथरूम सह सकता है कोई? वो केवल माता पिता सह सकते हैं। वो माता पिता जो आपको पंद्रह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस साल तक जीवन देते हैं, आप बोलना नहीं जानते, आपको बुलाना सिखाते हैं। आप खाना नहीं जानते, आपको खिलाना सिखाते हैं। आप पहनना नहीं चाहते जानते, आपको पहनाना सिखाते हैं। उनकी बात मान लेनी चाहिए, बस मेरी यही तो बात है। उनके उद्देश्य को समझ लेना चाहिए। वो करेंगे ना आपकी शादी, वो आपका हैप्पी न्यू ईयर मनाएंगे ना। आप घर में वैलेंटाइन मतलब प्यारा, मातृ प्रति दिवस प्यारा, तो अपना प्यारा, अपने प्यारे भाई भी तो हो सकते हैं, बहन भी हो सकती है, उनके साथ मनाइए ना। मनाते हैं लोग, करते हैं तो उसे मना सकते हैं आप।
बहुत बहुत धन्यवाद ap singh जी का, जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट हमारे साथ थे इस कोलकाता जैसे मामलों पर, और उन्हें अपनी पूरी आ, इस मुद्दे की शुरुआत कैसे होती, कैसे इसको आ, रोका जा सकता है, कैसे इसकी स्कूलिंग की जा सकती है, कैसे इसकी पेरेंटिंग की जा सकती है, हर एक मामले पर आ, अपना इन्होंने अपना वक्तव्य रखा है। फिलहाल अगर आपसे कोलकाता मामले की जिरह के लिए कहा जाएगा तो आप तैयार रहेंगे?
मैं पहली बात तो दूर है, ठीक है, दूर है। दूसरी बात, इतना फंडिंग कौन करेगा, दूसरी बात। तीसरी बात आती है, अभी इन्वेस्टिगेशन हो जाए, मेरे उसमें शामिल होने से इन्वेस्टिगेशन भी कई बार प्रभावित हो जाती, डर जाते हैं वो। अब ap singh आ गए, क्या करें क्या ना करें। ये मैंने हाथरस अभी जो हुआ दूसरा प्रकरण जिसमें नारायण साकार हरि के 123 मौतें हुई, और वो मैंने देखा, वहाँ लोग यही कह रहे थे, अरे ap singh advocate हो गए, जल्दी जल्दी करो, ये करो, वो कुछ भी लगा देंगे, वो कुछ भी मांग लेंगे, वो कुछ भी कोर्ट में चले जाएंगे, वो कभी भी सुप्रीम कोर्ट। मैंने कहीं फाइल नहीं किया, मैंने उसमें देव प्रकाश मधुकर को सरेंडर किया, सरेंडर कराया ना दिल्ली बुला के।
हम्म।
मैंने कोई एंटीसिपेटरी बेल नहीं, कोई अरेस्टिंग स्टे नहीं, कोई सुप्रीम कोर्ट में नहीं, कोई कहीं नहीं लगाया। तो मैं जानता हूँ इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, जांच होनी चाहिए। अभी जांच हो और जांच होने के बाद जैसा होगा वैसा देखा जाएगा। कोई।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, हमारे साथ नवभारत टाइम्स को अपना कीमती समय देने के लिए।